Hello friends, recipe Pitara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपका मन है चटपटी सी आलू चाट खाने का तो चलिए फटाफट बना लेते हैं। उसके लिए हमने 250 ग्राम बॉयल किए हुए आलू ले लिए हैं और आलू को चौकोर आकार में कट कर लिया है। तो चलिए चलते हैं आलू चाट बनाने। तो पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब उसमें डाल लेते हैं दो से तीन चम्मच तेल और तेल भी लगभग गर्म हो चुका है तो उसमें डाल देते हैं चुटकी भर जीरा। कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। हरी मिर्च को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, थोड़ा सा तीखा या थोड़ा सा कम कर सकते हैं। तीन बड़े साइज़ के टमाटर को हमने चौकोर आकार में कट कर लिया है और तीन बड़े साइज़ के प्याज को भी हमने चौकोर आकार में कट कर लिया है। तो टमाटर और प्याज को एक साथ डाल करके ही हम भुनेंगे। इसमें प्याज को पहले से भूनने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस प्याज को थोड़ा सा सॉफ्ट होने देना है। तो जब तक प्याज और टमाटर भून करके तैयार हो रहे हैं, तब तक यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकन घंटी को क्लिक कर आल बटन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे द्वारा शेयर की जाने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो टमाटर और प्याज को थोड़ा सा जल्दी सॉफ्ट करने के लिए इसमें हम ऐड कर देते हैं स्वाद के अनुसार नमक और इसके साथ ही हम ऐड करेंगे इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसके अलावा इसमें किसी भी मसालों को हमें ऐड नहीं करना है। और साथ में डाल देंगे आधा छोटा कप पानी। आधा छोटा कप पानी डालने से टमाटर थोड़ी सी रसीली हो जाएगी तो जल्दी गल करके तैयार हो जाएगी। तो लीजिए इसमें हमने पानी भी ऐड कर दिया और अब पानी ऐड करके दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर टमाटर और प्याज को पकाना है। तो लगभग दो मिनट हो गए हैं और टमाटर और प्याज पक चुके हैं। तो अभी हम चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। तो बॉयल आलूओं के साथ इस टमाटर और प्याज को अच्छे से मिक्स करेंगे। खासकर गर्मियों के दिन में अक्सर शाम होते ही कुछ चटपटा खाने का मन करने लगता है। तो ऐसे में आप आलू चाट, टमाटर चाट बना करके आप खुद भी खाएं, अपने बच्चों को भी खिलाइए। तो टमाटर के चाट की रेसिपी भी हमने आपके साथ शेयर की हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। तो अब चलिए चलते हैं आलू चाट में बाकी की सामग्री को मिक्स करने। तो आलू के चाट को हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के मसालों से डेकोरेट करेंगे। तो हम डाल देंगे चुटकी भर काला नमक, चुटकी भर अमचूर पाउडर और चुटकी भर चाट मसाला। इसके साथ ही इसमें डालेंगे कटी हुई धनिया की हरी पत्तियाँ।
थोड़ी से नमकीन मेरे पास हैं तो नमकीन को भी इस तरह से डाल देंगे। और हमने प्याज काट करके रखे थे चौकोर आकार में तो प्याज को डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। इसमें आप और कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे मीठी चटनी, हरी चटनी, जो आपको चटनी पसंद हो आप उसे भी डाल सकते हैं। और इसके साथ ही इसमें हम डाल देंगे फेंटी हुई दही, दो चम्मच। इसके साथ ही थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ और भी हमने इसमें ऐड कर दी हैं। और थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए इसमें डाल देंगे हम चुटकी भर लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च का पाउडर डालने से टेस्ट थोड़ा सा और भी मज़ेदार हो जाता है। तो इस तरह से हमने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अगर आप यह चाट बच्चों के लिए बना रहे हैं तो लाल मिर्च पाउडर को स्किप करें। तो आलू चाट की यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।